नमस्कार, Khet Khajana में आपका स्वागत है। आज नवंबर की 9 तारीख है और दिन है गुरुवार। कल से त्योहार की जो दीपावली जैसे बड़े त्योहार की जो पाँच दिवसीय त्योहार ये होता है, उसका पहला दिन कल धनतेरस से शुरू हो जाएगा और आज से ही बहुत सी मंडियों के अंदर कारोबार जो है वो थम सा गया है और कल से और धीमा होने की संभावना है। मंडियों में कामकाज बंद रहेगा अब चार पाँच दिन के करीब लगभग, लेकिन जिन भी मंडियों में कारोबार होगा उनकी जानकारी आप तक देने का प्रयास जरूर करेंगे। आज सरसों बाजार में क्या कुछ हुआ है, कितनी गिरावट है या कितनी बढ़त है और कहाँ बढ़त है, कहाँ गिरावट है, कहाँ बाजार स्टेबल है। एक मंडी ऐसी भी है जहाँ पर बाजार दो सौ रुपये तक बढ़ा है। विस्तार से बात करें उससे पहले आपसे वही विनम्र निवेदन, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप इसे लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। सरसों बाजार में आज वैसे तो कोई बड़ी हलचल नहीं है, कोई बड़ा परिवर्तन नहीं है, लेकिन पच्चीस रुपए का सुधार जयपुर मंडी में जरूर देखने को मिला है। अट्ठावन सौ पच्चीस रुपए तक बाजार नीचे चला गया था, आज अट्ठावन सौ पचास रुपये भाव हुआ है, लेकिन सरसों तेल में कोई बड़ी तेजी नहीं है। सिर्फ मात्र एक रुपया प्रति दस किलो का भाव सुधरा है या बढ़ा है, आप ये कह सकते हैं। एक हजार पाँच सौ नौ, एक हजार उनसठ रुपए का भाव है दस किलो का जयपुर का एक्सपेलर का भाव, और कच्ची घानी का भाव है एक हजार उनहत्तर रुपये। त्योहार के ऊपर भी सरसों तेल की मांग जो है वो बिल्कुल जीरो जैसी है, सामान्य से बहुत कम है, इसलिए बाजार बढ़ने की तरफ नहीं है और अब आगे बढ़ने की संभावना भी नहीं है। दीपावली के बाद ही जो कुछ होगा परिवर्तन वो उसमें बाद में ही होगा। और लगता ये है कि बाजार में जो सारे प्रकार के खाद्य तेल हैं उनके अंदर बाजार अच्छा अच्छा सुधार दिखा सकता है दिवाली के दो चार दिन के बाद में। सरसों बाजार में आज और क्या कुछ हुआ है। सरसों भरतपुर मंडी का जो भाव कल पचपन सौ छत्तीस रुपये तक पहुंच गया था, आज वो भाव पचपन सौ पंद्रह रुपये रह गया है, यानी पंद्रह सोलह रुपये की गिरावट आप कह सकते हैं। और इसी तरह से जो चरखी दादरी दिल्ली लाइन का भाव है वो पचपन सौ और चौवन सौ पचास रुपये पर स्टेबल है। जो दूसरी जो मंडियां हैं या टोंक निवई लाइन है, जहां पे मैं बता रहा था आपको कि बाजार दो सौ रुपये तक बढ़ा है, निवई और टोंक लाइन पर बाजार दो सौ रुपये की वृद्धि हुई है। कल तिरपन सौ तीस रुपये के आसपास भाव था, आज पचपन सौ पच्चीस रुपये भाव है निवई मंडी का, और टोंक मंडी का भाव है पचपन सौ पाँच रुपये। इन दोनों मंडियों के अंदर लगभग बीस रुपये का डिफरेंस रहता है। और आज जो प्लांट हैं, जैसे सलोनी प्लांट है, सलोनी प्लांट में आज कोई परिवर्तन नहीं है, वही जो कल क्लोजिंग दिया था बासठ सौ पचहत्तर रुपये कोटा और तिरसठ सौ पच्चीस रुपये दिगनेर और अलवर, दिगनेर और शमशाबाद और आगरा और अलवर का भाव है तिरसठ सौ रुपये पूरा। इसी तरह से जो दूसरे प्लांट हैं जैसे शारदा है, आगरा है, वहाँ पर भी कोई आज परिवर्तन नहीं है, भाव कल वाले ही हैं। अब दिवाली के बाद ही बाजार में कोई परिवर्तन होगा, तब तक न कोई बड़ी तेजी है न कोई बड़ा मंदा है। आवक जो कल शायद कहीं हमें कलेक्ट करने में दिक्कत आई, लेकिन आज जो आवक हुई है वो परसों से या दो चार दिन पहले से घट के आई है। आज काफ़ी कमज़ोर आवक है, साढ़े चार लाख बोरी के आसपास आवक दिखाई दी है। और आवक अब आगे आगे चार पाँच दिन तक दिवाली के बाद ही जब आवक आएगी, जो भी आएगी, अब आवक नहीं आएगी क्योंकि सब लोग अपने अपने त्यौहार में व्यस्त हो जाएंगे। तो ये स्थितियां हैं सरसों के बाज़ार की, और जो सरसों तेल का बाज़ार है उसका भी मैंने आपको जानकारी दी। मुख्य रूप से जो सोया, मूंगफली, बिनोला और पाम तेल है, इनके अंदर सुधार होने की थोड़ी बहुत संभावना दिवाली के बाद बनती हुई दिखाई दे रही है। और एक निवेदन मैंने आपसे परसों भी किया था कि जो लोग व्यापार करते हैं वे हमारे डेली बुलेटिन पेपर से जुड़ सकते हैं, जिसका जो कॉन्टैक्ट नंबर है या व्हाट्सएप नंबर है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दिया हुआ है, और उससे उस व्हाट्सएप पे जा कर के आप अपनी पूरी डिटेल मेंबरशिप के बारे में ले सकते हैं। फिलहाल इतना ही। आज मंडियों के से भाव की बात बात जरूर करेंगे और उसके बाद कल आपसे फिर मुलाकात करेंगे। आज मंडियों की जो स्थिति है वो काफ़ी तो कुछ तो मैंने आपको बता ही दिया, सलोनी के भाव मैं बता चुका हूँ, और भरतपुर का भाव पचपन सौ पंद्रह रुपये है, जयपुर अट्ठावन सौ पचास रुपये है, बीपी आगरा इकसठ सौ रुपये है, शारदा छः हज़ार रुपये है, गंगापुर पचपन सौ सत्तर रुपये है, चरखी दादरी चौवन सौ पचास है, अलवर पचपन सौ पचास है, सिवानी मंडी चौवन सौ पचास है, खेरली मंडी पचपन सौ पिचासी है, पचपन सौ पचहत्तर रुपये है, नडबई मंडी पचपन सौ तेरह रुपये, खैरथल चौवन सौ पचास, कोटा छप्पन सौ, कोटा आज छप्पन सौ नहीं है, कोटा आज है तिरपन सौ, निवई मंडी पचपन सौ पच्चीस, टोंक मंडी पचपन सौ पाँच, गोयल कोटा अट्ठावन सौ, मुरैना तिरपन सौ, ग्वालियर तिरपन सौ, दिल्ली पचपन सौ, चरखी दादरी चौवन सौ पचास, हिसार चौवन सौ, बरवाला बावन सौ पचास, सिवानी मंडी चौवन सौ पचास, सुमेरपुर चौवन सौ पचास, बीकानेर इक्यावन सौ पचास, नागौर बावन सौ, आदमपुर मंडी तिरपन सौ बाईस, गोलूवाला चौवन सौ तीस, गंगानगर बावन सौ इकतालीस, सिरसा बावन सौ तीस, अबोर मंडी इक्यावन सौ पाँच और रेवाड़ी मंडी का आज भाव है तिरपन सौ रुपये। आज इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।